आज हम पढ़ने वाले हैं अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के कारणों के बारे में, और आज कारण होगा सामाजिक एवं धार्मिक कारण। सामाजिक एवं धार्मिक कारण के बारे में आज पढ़ेंगे कि जो भी क्रांति हुई थी उसका सामाजिक एवं धार्मिक कारण क्या था, और सामाजिक एवं धार्मिक कारणों में कौन कौन सी ऐसी चीजें थी जिनकी वजह से क्रांति हुई थी। तो अब देख लेते हैं, इसमें बहुत सारी चीजें हैं। पहला कारण है सामाजिक एवं धार्मिक कारणों में भारतीयों के साथ दुर्व्यवहार। जो अंग्रेज थे वो भारतीयों के साथ बहुत बुरा सलूक करते थे, बहुत नीचा समझते थे उनको, उनको किसी लायक नहीं समझते थे, चाहे वो सेना हो, चाहे आधिकारिक पद हो, कैसे भी पद हो, चाहे आम जनता हो, उन सभी को बहुत नीचे लेवल का समझते थे और अपने आप को बहुत अपर लेवल का, ऊपर वाले लेवल का। तो इसी वजह से देखते हैं स्वयं में श्रेष्ठता का भाव। अंग्रेजों में ये भाव था कि वो सबसे ज्यादा श्रेष्ठ है, और ये भाव आया था, उन्होंने एक समय पर पूरे विश्व पर राज किया था। कहा जाता है कि उनका सूर्य कभी अस्त नहीं होता था। ऐसा समय था उनका कि उनका सूर्य कभी अस्त नहीं होता था। जैसे कि एक भाग पे उनका शासन चल रहा है तो जैसी पृथ्वी दूसरी जगह घूम के जाती थी तो वहां पर भी उनका शासन रहता था, वहां पर भी सूर्य निकला रहता था। तो इसके मायने थोड़ा अलग है, उनको हम कभी और समझाएंगे। भारतीयों को असभ्य व नीच समझना। भारतीयों को अंग्रेज असभ्य और नीच समझते थे, काले समझते थे, अपने आप को गोरा समझते थे। और क्या था, उच्च वर्गों में भी भय का माहौल। जो उच्च वर्ग था उसमें भी इतने ऊपर लेवल पर होने के बाद भी उसमें अंग्रेजों का भय बहुत ज्यादा व्याप्त था। वो लोग भी बहुत डरे सहमे रहते थे जब उनसे बात करते थे, नजरें मिलाकर बात नहीं कर पाते थे जो उच्च वर्ग वर्गीय लोग थे। ये कहना था सैयद सर सैयद अहमद खान जी का। इन्होंने अपनी पुस्तक में कहा है कि उच्च वर्ग में भी उनका भय आराम से देखा जा सकता था। अगला कारण है पाश्चात्य शिक्षा का प्रसार। भारतीय भाषाओं व साहित्य के प्रति असमंजन, असम्मानजनक बर्ताव। पहले इसको देख लेते हैं। पाश्चात्य शिक्षा का प्रसार, ये भी एक कारण बना क्रांति को स्टार्ट करने का, शुरू करने का, क्रांति को फैलाने का, कि <coughs> अंग्रेज जो है भारत में पश्चिमी जो शिक्षा थी, अंग्रेजी जो शिक्षा थी, उसको वहां पे प्रसारित करना चाहते थे, यहाँ पे फैलाना चाहते थे। उनका रीजन तो कुछ और था।
कई रीजनों में एक रीजन ये भी था कि वो यहाँ पर एक ऐसा वर्क फोर्स, काम वाला क्लास, काम के लिए कुछ ऐसा क्लास बनाना चाहते थे, वर्क फोर्स ऐसा बनाना चाहते थे जिससे कि उनके शासन में वो हेल्प करे। अंग्रेजी, अंग्रेजी शिक्षा यहीं पर प्रसारित करना चाहते थे, बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पर लाना चाहते थे ताकि यहीं के लोगों को इस शासन व्यवस्था में लगाया जा सके। क्योंकि इंग्लैंड से जो अधिकारी यहाँ पर इंडिया में आते थे उनकी जो सैलरी होती थी वो बहुत ज़्यादा थी। उस सैलरी में कम से कम दस लोग लग सकते थे भारत में। तो उनका यही मोटिव था, लेकिन वो गलत पड़ गया इनके लिए। भारतीय भाषाओं और साहित्य के प्रति असम्मानजनक, असम्मानजनक बर्ताव। भारतीय भाषाओं और परंपराओं को वो कुछ नहीं समझते थे, उनको किसी भी तरह से सम्मान नहीं करते थे, उनको बहुत गलत समझते थे, हीन समझते थे कि ये ऐसे ही लोग इनको मान सकते हैं, वरना सभ्य लोग नहीं मान सकते, पढ़े लिखे लोग नहीं मान सकते ऐसी परंपराओं को। वो परंपराओं को खराब समझते थे भारतीयों की। एक और कारण है, 1835 में अंग्रेजी भाषा शिक्षा का माध्यम निश्चित कर दिया गया। अंग्रेजों ने भारत में 1835 के अंदर अंग्रेजी भाषा को शिक्षा का एक माध्यम निश्चित कर दिया था। वो अंग्रेजी स्कूलों में किया गया था। पूरे भारत में जहां जहां अंग्रेजी स्कूल स्थापित किए गए थे अंग्रेजों द्वारा, उन सभी में जो शिक्षा का माध्यम था वो अंग्रेजी निश्चित कर दिया था। आगे है, अंग्रेजी स्कूलों में खुलेआम अंग्रेजी शिक्षा की पढ़ाई की जाने लगी। अब उनको किसी से पूछने की जरूरत नहीं थी कि आप कौन से धर्म में हैं, धर्म के हैं, कौन सी भाषा मानते हैं। जिस भी अंग्रेजी शिक्षा, जिस भी अंग्रेजी स्कूल में जो भी शिक्षा ग्रहण करने आता था उसको अंग्रेजी शिक्षा को ग्रहण करना पड़ता था, उसमें शिक्षित होना पड़ता था। आगे है, भारतीयों में अंग्रेजी शिक्षा से ईसाई बनने का भय था। भारतीय जो परंपरावादी थे, भारतीय जो लोग थे, उनको ये डर था कि अगर ये शिक्षा यहाँ पर फैल गई और हमारे बच्चों में, हमारे लोगों में ये प्रसारित हो गई तो कहीं हमारे लोग ईसाई ना बन जाएं, क्योंकि वो ईसाई धर्म से और ईसाई लोगों को कुछ अलग समझते थे। एक तरह से कुछ जिस तरह से एक तरह से भारतीय भी उनको हीन समझते थे, क्योंकि वो किसी भी धर्म को ज़्यादा नहीं मानते थे, उपवास वगैरह नहीं करते थे, और जो भी धर्म फेस्टिवल होते थे उनके कुछ अलग होते थे, वो कुछ भी खा लेते थे। लेकिन भारत में ऐसा नहीं था। भारत में नॉन वेज को, मांसाहार को गलत ही माना गया है, बहुत ही कम यूज किया जाता है इस चीज़ को। सभी जाति व धर्म के बच्चे एक साथ पढ़ने में भारतीय परंपरा व मान्यताओं को धक्का। जो जाति और धर्म के बच्चे जो एक साथ पढ़ रहे थे, इसमें भारतीयों को लगा कि ये हमारी परंपराओं और मान्यताओं को खत्म करना चाहते हैं, क्योंकि हमारे शुरू से ही देखा गया है कि उच्च वर्ग के बच्चे अलग पढ़ते थे, निम्न वर्ग के, मध्यम वर्ग के अलग पढ़ते थे। तो अंग्रेजी <clears throat> अंग्रेजी शिक्षा में ये देखा गया है कि अंग्रेजों के द्वारा जो स्कूल खोले गए वहां पर सभी बच्चे किसी भी धर्म के हों, किसी भी जाति के हों, उच्च जाति के हों, निम्न जाति के हों, किसी भी धर्म के हों, किसी भी संप्रदाय के हों, वो सभी बच्चे एक साथ पढ़ते थे। जिनसे जो भारतीय परंपरावादी थे, जो अपनी परंपराओं को बहुत ज़्यादा मान्यता थी, जिनको मानते थे, वो उनको ये भय था कि कहीं एक दिन ये सभी एक साथ मिलके रहेंगे तो कहीं हमारा धर्म भ्रष्ट ना हो जाए। तो ये ऐसी व्यवस्थाएं पहले कभी नहीं देखी थी भारतीयों ने, जिसकी वजह से उनके मन में भय था कि ये किस तरह की चीजें चल रही हैं जो आज से पहले नहीं चल रही थी। आगे है अगला पॉइंट है ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार। इसमें क्या था, अंग्रेजों ने एक समय के बाद भारत में ईसाई धर्म का प्रचार करना स्टार्ट कर दिया और उसको प्रसारित करना स्टार्ट कर दिया, ज्यादा से ज्यादा लोगों को ईसाई बनाना स्टार्ट कर दिया। इसमें क्या था, ईसाई मिशन-, मिशनरियों द्वारा ईसाई धर्म का प्रचार, इसमें क्या था, प्रचार करने लगे। ईसाई जो मिशनरी आए थे वहां पे इंडिया भा-, अ, इंग्लैंड से, वो ईसाई धर्म का ज्यादा से ज्यादा प्रचार करने लगे थे। ये एक प्रमुख कारणों में से एक था। अगर यहाँ पर किसी दूसरे धर्म का कब्जा हो जाए तो भारतीयों को ये लगा कि ये हमारा धर्म भ्रष्ट करना चाहते हैं और अपना धर्म हमारे पे थोपना चाहते हैं, तो इससे वो उनमें काफी रोष पैदा हो गया, काफी क्रोध पैदा हो गया, अंग्रेजों के प्रति काफी घृणा पैदा हो गई, जिसकी वजह से ये क्रांति स्टार्ट हो गई। आगे है मिशनरियों द्वारा स्थापित स्कूलों में बाइबल का अध्ययन अनिवार्य कर दिया गया। अब गीता कुरान की जगह पे अब बाइबल का अध्ययन अनिवार्य कर दिया गया। बाइबल अंग्रेजों की एक धार्मिक पुस्तक, पुस्तक है जो कि हमारे हिंदुओं में गीता है, उसी तरह से मुस्लिम्स में कुरान है। अब उसको भारतीय जो थे वो अगर अंग्रेजी स्कूलों में जाएंगे तो वहां पर उनको बाइबल की शिक्षा लेना अनिवार्य कर दिया गया था। सॉरी, मिशनरियों द्वारा स्थापित स्कूलों में बाइबल की शिक्षा लेना अनिवार्य कर दिया था। इससे तो सोचने वाली बात है कि जब आप, आप अपने धर्म के बारे में पढ़ाओगे तो कोई भी सोच सकता है कि आप दूसरे के धर्म को खत्म करना चाहते हो या उसको आप सम्मान नहीं देना चाहते हो। आगे है अंग्रेज पादरियों द्वारा भारतीय धर्मों की कटु आलोचना करना। अंग्रेज जो पादरी थे उन्होंने भारतीय धर्मों की बहुत ज्यादा आलोचना की थी, जिससे भारतीयों में बहुत ज्यादा क्रोध उत्पन्न हो गया था, जिसकी वजह से भी ये क्रांति स्टार्ट हुई। आगे है 1850 से पूर्व धर्म परिवर्तन पर पैतृक संपत्ति से वंचित। इसमें एक और चीज है, 1850 से पहले अगर कोई अपना धर्म परिवर्तन करता था, जैसे कि हिंदू से ईसाई बन रहा है या कोई भी किसी भी धर्म में दूसरे धर्म में जा रहा है, तो उसको उसकी पैतृक संपत्ति से, जो पिता से जो संपत्ति मिलती थी, उससे बेदखल कर दिया जाता था। लेकिन 1850 के बाद लॉर्ड डलहौजी ने एक कानून बनाया जिसमें कि कहा गया कि 1850 के बाद अगर कोई धर्म परिवर्तन करता है, किसी भी धर्म से आप ईसाई धर्म में जाते हो तो आपको पैतृक संपत्ति से अलग नहीं किया जाएगा, उसके अधिकार से वंचित नहीं किया जाएगा। तो ये सभी चीजें अपने धर्म को बढ़ाने के लिए की जा रही थी। आगे देख लेते हैं, ये कंप्लीट हो गया है। आप देखते हैं फोर्थ पॉइंट, भारतीयों के सामाजिक जीवन में हस्तक्षेप। क्या क्या हस्तक्षेप था? कुछ हस्तक्षेप तो सही हुए थे, अगर आज के मायने में देखा जाए तो वो हस्तक्षेप बहुत जरूरी थे, लेकिन उस समय के भारतीय की नजर नजरिए से देखा जाए, भारतीयों के नजरिए से देखा जाए तो उनको ये गलत लग रहा था, उनको ये लग रहा था कि ये हमारी परंपराओं में, हमारे धर्म में गलत तरीके से इंटरफेयर कर रहे हैं, अपनी चीजों को थोप रहे हैं, हमारी चीजों को खत्म कर रहे हैं। तो ये भी उनके एक क्रांति को बढ़वा भड़काने का एक बहुत प्रमुख कारण था। अब इसमें क्या क्या था देख लेते हैं। सती प्रथा व मानव बलि पर रोक। सती प्रथा जैसे कि हम जानते हैं, अगर कोई व्यक्ति मर जाता था, उसके साथ जो भी उसकी पत्नी होती थी उसको भी उसकी चिता पर लिटा के उसको जला दिया जाता था। तो और उससे कहा जाता था कि आपके लिए एक मूर्ति बनवाई जाएगी, मंदिर बनवाया जाएगा, आपको एक सती घोषित कर दिया जाएगा, आपकी पूजा की जाएगी। इस तरह के लालच देकर कई बहुत, बहुत सारी औरतों को मार दिया जाता था। तो ये था सती प्रथा और मानव बलि पर रोक। तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने सती प्रथा और मानव मानव बलि पर रोक लगा दी थी, जिसकी वजह से भी हमारे जो परंपरावादी जो लोग थे वो काफी रुष्ट हो गए, काफी नाराज हो गए अंग्रेजों से। आगे है कन्यावध निषिद्ध व विधवा पुनर्विवाह कानूनी घोषित। कन्यावध को निषिद्ध कर दिया गया, किसी भी कन्या को कोई भी मारेगा नहीं। क्या होता था पहले कि जैसे ही कोई कन्या पैदा होती थी तो उसको, हमारे भारत में ज़्यादातर देखा गया है कि कन्याओं को शादी करने के लिए काफ़ी धन की ज़रूरत पड़ती है। इसी वजह से वो जैसे ही पैदा होती थी या पेट में ही कई बार मार देते थे, ऐसे ही परंपराएं चली आ रही थी। तो इस चीज़ को उन्होंने निषिद्ध कर दिया था। किसने किया था? लॉर्ड डलहौजी ने। ये काम उन्होंने अच्छा किया था। अब विधवा पुनर्विवाह को कानूनी घोषित कर दिया था। अब कानून के द्वारा ये मान्यता मिल गई थी कि विधवा पुनर्विवाह एक कानूनी मान्यता है, आप चाहे तो कभी भी कर सकते हैं। अगला है, इन बदलावों से कट्टरपंथी व रूढ़िवादी भारतीयों में असंतोष फैल गया और इनको सभ्यता एवं संस्कृति को नष्ट होने का भय सताने लगा। ये सभी जो बदलाव हुए थे, सामाजिक एवं धार्मिक बदलाव हुए थे जो अंग्रेजों ने किए थे, इसकी वजह से जो परंपरावादी भारतीय थे उनमें एक जनाक्रोश फैल गया कि ये हमारे धर्म को, हमारी परंपराओं को खत्म करना चाहते हैं, जिसकी वजह से वो क्रांति करना चाहते थे, उनको यहाँ से भगा देना चाहते थे। इसी वजह से ये क्रांति असंभव, जो असंभव लग रहा था वो संभव बना दी गई। मतलब इस तरह की क्रांति अंग्रेजों ने पहले नहीं देखी जो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति हुई थी। तो अब हम देखेंगे अगला पॉइंट, सैनिक कारण। जो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की जो क्रांति का जो कारण था वो सैनिक कारण क्या था। हम चार कारण पढ़ चुके हैं, हमारी वीडियोज हैं, वीडियो पर आप चाहें तो देख सकते हैं। अगला कारण होगा हमारा सैनिक कारण। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।